नमस्कार दोस्तों, मैं Dr Supriya Dutta, आप सभी का फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत है मेरा इस YouTube channel Homeo Care Tips पे। दोस्तों, कई दिनों से कुछ बीएचएमएस की स्टूडेंट्स यानी जो डिग्री के लिए पढ़ाई कर रहे हैं, उनसे हमें लगातार रिक्वेस्ट मिल रहा है कि सर आप homeopathic medicine phosphorus के ऊपर एक लेक्चर हमें दे कि उसका पेशेंट का कैरेक्टर और स्वभाव कैसा होता है और ये कहाँ कहाँ यूज की जाती है, उस पर एक हमें एक ब्रीफ आइडिया दे। तो आज हम लोग इसी टॉपिक पर बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आप सभी से निवेदन है कि अगर आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छी लगती है तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलो दोस्तों। दोस्तों, इसका जो पेशेंट होता है वो बहुत ही दुबला पतला और लंबा होता है। इसके अलावा इन लोगों का शोल्डर जो होता है वो सामने की तरफ थोड़ा झुका हुआ रहता है, लाइक दिस, जिसे इंग्लिश में स्टूप शोल्डर कहते हैं। और इनका जो चेस्ट होता है यानी जो छाती होता है वो एकदम बिल्कुल नैरो होता है, एकदम पतला होता है। और यहाँ का जो रिब्स होता है वो रिब्स जो है इसका बड़ी आसानी से दिख जाता है। और इसके अलावा इन लोगों का हाथों की पाम और पैरों की सोल में बहुत ज़्यादा पसीना आता है। इवन इन विंटर ऑल्सो इन लोगों को हाथों में और पैरों में जो है पसीना आता रहता है, लेकिन उस पसीना से बहुत ज़्यादा बदबू नहीं आती है दोस्तों। दोस्तों, phosphorus का पेशेंट बहुत ही दिखने में सुंदर होता है और ऐसा नहीं कि ये सिर्फ बाहर से ही दिखने में सुंदर है, बल्कि ये अंदर से भी उतना ही सुंदर दिल का एक इंसान होता है। ये बहुत ही सिंपैथेटिक, अफेक्शनेटेड और फ्रेंडली नेचर का एक इंसान होता है। बहुत ही काइंड, इमोशनल एंड जेनरोसिटी यानी एक बड़े दिल का एक इंसान होता है। इसे प्रकृति का हर वो बनाई हुई चीज से बहुत ज्यादा प्यार, बहुत ज्यादा अफेक्शन रहता है। ये इतना कोमल दिल का होता है कि इससे किसी का दुख कष्ट सहा नहीं जाता है। किसी भी गरीब को ये खाली हाथ अपना घर से, अपना आंगन से जाना नहीं देता है दोस्तों। चाहे खुद का माली हालत खराब क्यों ना हो, जितना उससे बन सकता है, जितना उसे हो सकता है, वो उस गरीब के लिए जरूर करता है दोस्तों। इतना एक नरम दिल का इंसान होता है दोस्तों, जिसके कारण इसके साथ सभी का बहुत अच्छा पड़ता है, सभी का साथ बहुत अच्छा रिलेशन रहता है। अपना से छोटा उम्र का कोई बच्चा हो या कोई हम उम्र का हो या उससे कोई उम्र में बहुत ज़्यादा बड़ा हो, चाहे वो कोई बुजुर्ग हो, सभी से इसका बहुत अच्छा पड़ता है, सभी से इसका बहुत अच्छा रिलेशन रहता है दोस्तों। और इतना अच्छा कोऑर्डिनेशन रहने का कारण ये लोग जो है हर जगह में चार चांद लगा देते हैं, स्पेशली इन पार्टी और marriage ceremony. They become the centre of attraction. शादी में दूल्हा दुल्हन को इतना क्रेज नहीं मिलता है जितना क्रेज इनको मिलता है, क्योंकि phosphorus एक ऐसा एलिमेंट है जो कि चारों ओर लाइट फैलाता है। It emits light energy. ठीक उसी तरह से इसका पेशेंट का नेचर भी होता है, very energetic, very courageous, very enthusiastic, जिसके कारण लोग जो है इसका इर्द गिर्द घूमना पसंद करते हैं। तो इस तरह का एक इतना इंटरेस्टिंग कैरेक्टर का होता है phosphorus का पेशेंट। और अब अगर इनका खाने पीने की अगर बात करें तो खाने पीने में ये लोग जो है बिल्कुल कंजूसी नहीं करते हैं, एकदम जो है भरपेट खाना खाते हैं। लेकिन खाने पीने में इन लोगों को हर चीज ठंडा ही चाहिए होता है, हर चीज इन लोगों को ठंडा चाहिए। इवन चाय भी अगर पियेंगे तो ठंडा करके ही पियेंगे, इस तरह के इन लोगों का नेचर होता है दोस्तों। सिमिलरली ये लोग जो है ठंडा मौसम में रहना पसंद करते हैं, ठंडा इन लोगों का एटमोस्फेयर चाहिए दोस्तों। गर्मी इन लोगों को बिल्कुल बर्दाश्त नहीं हो पाता है, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि इन लोगों को ठंड बर्दाश्त हो पाता है, ठंड भी इन लोगों को बर्दाश्त नहीं होता है, लेकिन फिर भी इन लोगों को हर चीज ठंड ही चाहिए होता है दोस्तों। Phosphorus सबसे ज्यादा प्रचलित हुआ ब्लीडिंग के लिए। ऐसा कोई भी ब्लीडिंग नहीं है मेरे ख्याल से जहां phosphorus इंडिकेटेड ना हो, चाहे ब्लीडिंग मुंह से हो, नाक से हो, कान से हो या कोई इंटरनल ब्लीडिंग हो, लाइक स्टूल के साथ ब्लड का आना या फिर यूरिन के साथ ब्लड का आना, और अगर ये ब्लड ब्राइट रेड हो और अगर फ्रेश हो तो इसके लिए जो पहला Top ग्रेड रेमेडी आता है वो है phosphorus दोस्तों। इसके अलावा अगर किसी में ब्रेन की नसों में अगर ब्लॉकेज आ जाए, जैसे कि हार्ट की नसों में ब्लॉकेज हो जाता है, सिमिलरली ब्रेन की नसों में भी ब्लॉकेज हो जाता है, लेकिन ये जो है साठ सत्तर साल के बाद ही लोग को होता है। लेकिन अगर किसी को अगर हो जाता है तो फिर इस तरह का ब्लॉकेज को खोलने के लिए phosphorus ही इंडिकेटेड होता है दोस्तों। दोस्तों ये भटाइगो का भी एक बहुत ही अच्छी दवा होता है। भटाइगो का मतलब होता है चक्कर आना, लेकिन भटाइगो के ऊपर होम्योपैथी में ढेरों मेडिसिन है जो कि एज पर symptoms काम करता है। तो phosphorus का जो सिम्टम है कि इसका पेशेंट कहीं पर बैठा है या फिर खड़ा है, लेकिन जैसे ही वो अपना सिर को नीचे की तरफ घुमाता है, थोड़ा इंक्लाइन करता है इस तरह से, तो उसको जो है भटाइगो आने लगता है। तो इस तरह का सिम्टम में भी जो है phosphorus बहुत ही ज्यादा अच्छा काम करता है दोस्तों। दोस्तों phosphorus माइग्रेन की भी एक बहुत ही अच्छी दवा है, लेकिन ये माइग्रेन की केस में तभी काम करता है जब आपका माइग्रेन बहुत पुराना हो गया है, यानी बहुत क्रॉनिक लेवल तक पहुंच गया है, जिसके कारण आपको डिप्लोपिया हो गया है, यानी सब कुछ चीज जो है डबल डबल आपको दिखाई पड़ता है, तब जो है दोस्तों phosphorus बहुत अच्छा काम करता है इस तरह का क्रॉनिक माइग्रेन के लिए। दोस्तों phosphorus आंख का बीमारी में भी बहुत अच्छा रोल प्ले करता है। मेरे ख्याल से ऐसा कोई भी आंख का कंडीशन नहीं है जहां phosphorus इंडिकेटेड ना हो। स्पेशली phosphorus रेटिनल प्रॉब्लम के लिए एक रामबाण दवा है दोस्तों। छोटी मोटी चीज लाइक कंजंक्टिवाइटिस या फिर आई में इन्फेक्शन हो गया, ये तो क्योर करता ही है, लेकिन साथ ही साथ ये जो है रेटिनल जो प्रॉब्लम जो होती है ये इनक्यूरेबल होता है दोस्तों, ये वहां भी बहुत अच्छा काम करता है। phosphorus से हम लोग रेटिनल डैमेज को आगे प्रोग्रेस होने से रोक सकते हैं ताकि वो पेशेंट जो है पूरी तरह से अंधा ना हो जाए। मेरे पास ऐसा चार पेशेंट है और चार में से एक बच्चा भी है जिनको रेटिनोब्लास्टोमा हुआ है। Retinoblastoma is the cancer of eye. ये तभी होता है जब बच्चा जब माँ का कोख से निकलता है, तभी से जो है इसको जो है आंख का कैंसर जो है रेटिनोब्लास्टोमा जिसे कहते हैं, ये उनको हो जाता है, जो कि बहुत ही फास्ट फैलता है। और मेरे ख्याल से रेटिनोब्लास्टोमा का कोई मेडिसिन नहीं है, इसके लिए सिर्फ एक ही मेडिसिन होता है, वो है phosphorus. phosphorus से क्योर तो नहीं होता है, लेकिन उसको जो है रोका जरूर जा सकता है। दोस्तों ये नर्वस सिस्टम की भी एक बहुत ही अच्छी दवा है। अगर किसी को विटामिन बी ट्वेल्व का डेफिशिएंसी है और वो अगर लंबे समय से है तो हमारा जो स्पाइनल कॉर्ड होता है ये धीरे धीरे छोटा होने लगता है, धीरे धीरे श्रिंक होने लगता है, जिसके कारण पेशेंट का हाथ पैर में अकड़न आ जाता है, हाथ पैर में सुनपन आ जाता है, नमनेस आ जाता है। पेशेंट जो है टॉयलेट करने का कंट्रोल खो बैठते हैं, मोशन करने का कंट्रोल खो बैठते हैं। आप कह सकते हो कि पेशेंट जो है ये एक सेमी पैरालिसिस स्टेट में चला गया है। तो इस तरह का कंडीशन के लिए, इस तरह का सिनेरियो के लिए सबसे अच्छा जो मेडिसिन मेट्रिया मेडिका में अवेलेबल है वो है phosphorus. दोस्तों phosphorus को काफी लोअर पोटेंसी में यूज करना होता है और धीरे धीरे इसका पोटेंसी को हायर करना होता है। खासकर इस तरह का पेशेंट में अगर आप एलएम पोटेंसी में अगर मेडिसिन देते हो तो बहुत ही अच्छा होता है दोस्तों। आप जो है phosphorus को जो है एलएम पोटेंसी में दीजिए zero by one, zero by two, इस तरह से आप जो है धीरे धीरे अपना पोटेंसी को हायर करते रहिए। आपको देखिएगा बहुत अच्छा रिजल्ट मिल रहा है पेशेंट को। दोस्तों ये स्टमक कैंसर का भी एक बहुत ही अच्छी दवा है। अक्सर कई लोगों को स्टमक कैंसर हो जाता है बट उनको पता ही नहीं चलता है। पेट में जलन होता है, छाती में जलन होता है, लेकिन पेशेंट जो है सोचते रहते हैं कि शायद हमको एसिडिटी हो गया हो या फिर गैस हो गया हो, लेकिन पेशेंट का आंख तब खुलता है जब उनको उल्टियां होना स्टार्ट होता है। तो इस तरह का स्टमक कैंसर के कंडीशन में phosphorus बहुत ही ज्यादा इंडिकेटेड होता है।
साथ में और एक मेडिसिन भी होता है इंडिकेटेड, उसका नाम है आर्सेनिक। आर्सेनिक एल्बम भी दोस्तों दिया जा सकता है। दोस्तों स्टमक कैंसर के लिए जिस तरह से ये एक उपयोगी दवा है, ठीक उसी तरह से ये लीवर कैंसर के लिए भी एक बहुत ही अच्छी दवा है। सिर्फ लीवर कैंसर ही नहीं बल्कि लीवर से जुड़ी जो भी डिजीजेस होता है, like hepatitis B, hepatitis C या फिर सिरोसिस ऑफ लीवर, जहां पेशेंट का लीवर का साइज छोटा होने लगता है, तो इन केसेस में भी phosphorus बहुत ही ज्यादा इंडिकेटेड होता है। इनफैक्ट विदाउट phosphorus ये डिजीज जो है ठीक ही नहीं हो सकता है। दोस्तों अब कैंसर का बात चल रहा है तो ये लोअर जॉ कैंसर की भी एक बहुत ही अच्छी दवा है। जो लोग पान मसाला गुटखा खाते हैं और ये लोग गुटखा को जो है दवा कर रखते हैं लोअर जॉ में बहुत देर से, जिसके कारण इन लोगों को लोअर जॉ में कैंसर हो जाता है, तो इस तरह का कैंसर के लिए मेरे ख्याल से phosphorus बहुत ही ज्यादा इंडिकेटेड होता है। इसके अलावा और भी एक दवा है, उसका नाम है हेक्ला लावा, वो भी इक्वली इंडिकेटेड होता है। दोस्तों ये पेरिफेरल न्यूरोपैथी का भी एक बहुत ही अच्छी दवा होता है। पेरिफेरल न्यूरोपैथी का मतलब होता है कि कुछ लोगों का हाथ और पैर में कांस्टेंट जलन होता है। कुछ डॉक्टर्स जो है विटामिन की गोली देते हैं लेकिन उससे कुछ खास असर पड़ता नहीं है, बट phosphorus से इस तरह का हाथ पैर के जलन को ठीक किया जा सकता है। दोस्तों दोस्तों ये जो phosphorus है ये फीमेल के लिए भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट दवा है। स्पेशली अगर प्रेगनेंसी के बाद अगर ब्लीडिंग रुकने का नाम ही नहीं ले रहा है तो फिर इस तरह के कंडीशन में phosphorus बहुत ही ज्यादा इंडिकेटेड होता है। तो दोस्तों phosphorus एक बहुत बड़ी और एक बहुत ही डीप एक्टिंग रेमेडी है, क्योंकि इसका कोई एंटीडोट नहीं है, इसीलिए आप इसे देने से पहले पेशेंट को आप कम से कम दो बार अच्छा सा सोच ले, उसका बाद जो है आप अच्छी तरह से केस टेकिंग करके ही पेशेंट को ये प्रिस्क्राइब करें। दोस्तों मैं आज का लेक्चर यहीं पे एंड करता हूँ। वैसे तो phosphorus एक बहुत बड़ी रेमेडी है, इसके बारे में जो है बताने के लिए कम से कम चार पांच वीडियो भी कम पड़ेंगे, और मैं इसका गाइडिंग सिम्टम के ऊपर भी एक बहुत जल्दी वीडियो लेकर आऊंगा ताकि आपको phosphorus कहाँ यूज करना है कहाँ यूज नहीं करना है ये आपको समझने में सुविधा हो गाइडिंग symptoms के अकॉर्डिंग। तो दोस्तों मैं इस वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ। Thank you very much and have a good day.